क्याहर में एक पागल कुत्ते ने आंतक मचाया और केई लोगों को अपना शिकार बनाया एक दिन में ही 30 से ज़ादा लोगों को काटा इसमें बच्चे भी शामिल हैं सभी घायलों का पठानकोर्ट सेविल होस्पिटल में इलाज किया जा रहा है वही एक ही हालत घंबीर देखते हुए उसे अमरी से रैफर कर दिया गया कुत्ता अभी पकड़ा नहीं गया है जिससे शेहर के लोग सहमे हुए है हाला कि इस घटना के बाद नगर निगम के करमचारी उस कुत्ते के तलाश में जुटे रहे लेकिन अभी वह मिला नहीं है उधर हस्पताल में उप चार दीन गाहिलों ने बताया कि पागल कुत्ता सिधा उनके घर में खुसाया और उन्हें काट खाया जबकि कुछ का कहना था कि कुत्ते को गली में दुकान पर यहां फिर बजार में जो भी उसे दिखाई पड़ता है उसे बुरी तरह से पड़ जाता है आज उसने की लोगों को अपना शिकार बनाया पागल कुत्ते के आंतक से पुरा दिन शहर के लोग सह में रहे बच्चों को भी घर में रखना मुनासिव समझा और बाहर नहीं जाने दिया लोगों ने काया कि अवारा कुत्तों का आंतक सिर्चन कर बोड़ रहा है हर गली महले में इन दिनों कुत्तों की फोज खत्रनाक बनती जा रही है इन अवारा कुत्तों को पकड़ने की तरह किसी तरह का भी अभ्यान नहीं चलाया जा रहा जो चिंता का विशे है एरवासियों ने नगर निगम से अवारा कुत्तों को पक्रणने की मांग की है एक अदे पास थी बंदे पे एता ही कुतन हुने थोड़ी देर दे अंतर अंतर ही फालड़ाना तो नो केसे हैं के सैली कुल यहां तो आया है मौसली सा डिकोल डोग बैट ते हुन तक सा डिकोल पच्ची तो ती केसे हो गया है टे जिदा पेशन आतर हे लग रहे ये कियनांग जोड़ी अपोटे में को नाकील हिर रगपार्यू एक तो यह जोड़ी का प्शे तो अड़ी पीज़े है तो डिक सोग रेंप राहे minutes पानकोट से कैमरामेन अभिशेग भारतवाज के साथ अजे सैनी की रिपोर्ट